और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी पांच बाइक्स के बारे में जो आपको 1.5 लैक्स में On-ROAD इंडियन मार्केट में अवेलेबल हो जाती हैं। तो आइए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो नंबर फाइव पर आती है सुजुकी जिक्सर एस एफ वन फिफ्टी और जिक्सर 150। दोस्तों, ये दोनों ही बाइक्स अपने सेगमेंट की अलग अलग कैटेगरी में आती हैं। जो एस एफ वन फिफ्टी है वो एक फुली फेयर्ड बाइक है और जो जिक्सर 150 है वो एक नेकेड स्ट्रीट फाइटर बाइक होती है। यहाँ पर दोस्तों अगर बात करें दोनों बाइक्स के लुक्स और बिल्ड क्वालिटी की, तो लुक्स भी इन दोनों बाइक्स का काफ़ी बढ़िया है। अपने सेगमेंट के हिसाब से आपको बहुत ही अच्छा लुक्स ऑफर करते हैं। लेकिन अगर यहाँ बात करें बिल्ड क्वालिटी, तो बिल्ड क्वालिटी भी इन दोनों ही बाइक्स की बहुत ही बढ़िया है। और आपको तो पता ही होगा कि सुजुकी बिल्ड क्वालिटी के मामले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती है। यहाँ पर दोस्तों बात करें इन दोनों बाइक्स की प्राइस की, तो एस एफ वन फिफ्टी का एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख ट्वेंटी सेवन थाउजेंड और On-ROAD ये आपको वन लाख फोर्टी एट थाउजेंड की पड़ जाती है। वहीं जिक्सर 150 का एक शोरूम प्राइस है वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड और इसका जो On-ROAD प्राइस है वो तकरीबन वन लाख थर्टी सेवन थाउजेंड तक जाता है। यहाँ पर दोस्तों बात करें इन दोनों ही बाइक्स के इलेक्ट्रिकल्स की, तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट का सेटअप मिलता है जिसकी जो ब्राइटनेस वो बहुत ही अच्छी है। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और इसमें आपको जो बल्ब इंडिकेटर दिए जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों बात करें इनके इंजन की, तो दोनों ही बाइक्स में आपको सेम इंजन मिलता है, 155 सीसी का single cylinder air cooled engine, जिसमें आपको 13.6 bhp की पावर और 13.8 न्यूटन मीटर का टॉर्क अवेलेबल होता है। यहाँ पर बात करें इन दोनों बाइक्स के डायमेंशंस की, तो दोनों बाइक्स का डायमेंशंस अलग है। जिक्सर एस एफ वन फिफ्टी में आपको सेवन नाइन्टी फाइव एम एम की सीट हाइट मिलती है, 165 एम एम का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 12 लीटर की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है और इसका जो क्रैब वेट है वो है 148 केजी। वहीं जिक्सर 150 का डायमेंशन है 795 एम एम की सीट हाइट, 160 एम एम की इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है, 12 लीटर की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है और 141 केजी इसका क्रैब वेट है। यहाँ पर दोस्तों अगर देखा जाए पावर टू वेट रेशो, तो जिक्सर एस एफ वन फिफ्टी का थोड़ा सा कम है, लेकिन जिक्सर 150 में आपको बहुत ही अच्छा पावर टू वेट रेशो का आउटपुट देखने को मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों सस्पेंशन की बात करें तो सामने आपको टेलीस्कोपिक और पीछे आपको स्विंग आर्म सस्पेंशन देखने को मिलता है और दोनों ही बाइक्स में आपको ये सस्पेंशन सेटअप अवेलेबल हो जाता है। यहाँ पर बात करें टायर की, तो सामने आपको 100 सेक्शन 80 और पीछे आपको 140 सेक्शन 60 का टायर देखने को मिलता है। दोस्तों अगर बात करें माइलेज की, तो इन दोनों बाइक से आप माइलेज भी बहुत ही तगड़ा गेन कर सकते हो। जिक्सर एस एफ वन फिफ्टी से आप अराउंड 40 टू 45 के एम पी एल तक का माइलेज गेन कर सकते हो और जिक्सर 150 से भी आप इतना ही माइलेज गेन कर सकते हो। तो अगर आपका बजट कम है और आपको एक फुली फेड या फिर एक अच्छी नेकेड वाली बाइक चाहिए जो आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे सके और आपको माइलेज भी अच्छा खासा मिल जाए, तो मुझे लगता है कि आपको जिक्सर एस एफ वन फिफ्टी या फिर जिक्सर 150 की तरफ जाना चाहिए। तो ये तो थी सुजुकी जिक्सर एस एफ वन फिफ्टी और जिक्सर 150। नंबर फोर पर आती है T V S Apache R T R two hundred four V. दोस्तों ये जो बाइक है ये अपने सेगमेंट के हिसाब की बहुत ही ज़बरदस्त बाइक है, क्योंकि 200 सीसी के सेगमेंट में और दूसरी कंपनी आपको इतने सारे फीचर्स प्रोवाइड नहीं करवा सकती, वो भी इतने कम दाम में। क्योंकि दोस्तों अगर आप कंपेयर करो एन एस टू हंड्रेड से या फिर ड्यूक 200 में, तो उनमें भी आपको इतने फीचर्स देखने को नहीं मिलेंगे जो आपको टी वी एस की अपाचे में देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर दोस्तों बात करें इस बाइक की प्राइसिंग की तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है वन लैख ट्वेंटी नाइन थाउज़ेंड और इसका जो ON-ROAD प्राइस है वो तकरीबन वन लैख फोर्टी एट थाउज़ेंड तक जाता है। लेकिन इसकी जो ON-ROAD प्राइस है सिंगल चैनल एबीएस के डुअल चैनल वाला जो वेरिएंट है वो डेढ़ लाख के ऊपर जाता है तकरीबन वन लैख फिफ्टी थ्री थाउज़ेंड। लेकिन मुझे लगता है कि सिंगल चैनल एबीएस भी आपके लिए वर्थ फॉर मनी होने वाला है। यहाँ पर दोस्तों बात करें बाइक के ओवरऑल लुक्स की तो इसमें आपको बहुत ही शानदार लुक देखने को मिल जाता है। सामने आपको ऑल एलईडी हेडलाइट का सेटअप मिलता है, ऊपर आपको एलईडी डीआरएल मिलते हैं। तो ओवरऑल इसकी जो ब्राइटनेस है वो भी अच्छी है। पीछे आपको एलईडी टेललाइट मिल जाती है और इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर अवेलेबल होते हैं। दोस्तों बात करें इस बाइक के डायमेंशन की तो इसमें आपको 800 mm की सीट हाइट मिलती है, 180 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 12 लीटर की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है और 152 केजी का इसमें आपको क्रैब वेट अवेलेबल होता है। यहाँ पर बात करें इंजन की तो उसमें आपको 197.75 सीसी का single cylinder oil cooled BS6 engine available होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात करें पावर आउटफिट की तो उसमें आपको तीन राइडिंग मोड मिलते हैं, पहला स्पोर्ट, दूसरा अर्बन और तीसरा रेनी मोड। तो इन मोड्स के हिसाब से इसका पावर डिस्ट्रीब्यूशन बटा हुआ है, तो इसमें आपको अलग अलग मोड्स के हिसाब से अलग अलग पावर देखने को मिलने वाली है। अगर आप स्पोर्ट मोड में राइड करोगे तो उसमें आपको ट्वेंटी बी की पावर मिलेगी, लेकिन अगर आप अर्बन या रेनी मोड पर राइड करोगे तो उसमें आपको सेवनटीन बी की पावर देखने को मिलने वाली है। तो ये फीचर आपको ना ही एनएस में मिलता है ना ही आपको ड्यूक में मिलता है, लेकिन टीवीएस आपको प्रोवाइड करा रही है। तो मुझे लगता है कि इन फीचर्स के साथ आपको इस बाइक की ओर जाना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों बात करें सस्पेंशन के, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता है जो कि एडजस्टेबल है, आप अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर सकते हो और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलता है। यहाँ पर दोस्तों बात करें चेसी की तो उसमें आपको double cradle split stiff chassis देखने को मिलती है। सामने आपको 90 सेक्शन 90 का टायर मिलता है और पीछे आपको 130 सेक्शन 70 का टायर अवेलेबल होता है। ब्रेकिंग की बात करें तो उसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस अवेलेबल होता है। तो दोस्तों ये थी TVS Apache RTR two hundred four V. Number three पर आती है होंडा हॉर्नेट 2.0। दोस्तों अगर इस बाइक के ओवरऑल लुक्स को देखा जाए तो लुक्स के मामले में होंडा ने इसमें काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया है। अगर मैं कंपेयर करूँ पुराने वाले लुक से तो मुझे नया वाला लुक स्पेशली बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है और इसके ग्राफिक्स भी इसमें आपको बहुत ही तगड़े देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर बात करें इस बाइक की प्राइसिंग की तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है वन लैख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड और ये आपको ON-ROAD तकरीबन वन लैख फोर्टी नाइन थाउजेंड की पड़ जाती है। नहीं तो कुछ कुछ स्टेट्स में ये अराउंड वन लैख फिफ्टी थाउजेंड की कंफर्म ON-ROAD अवेलेबल होती है। यहाँ पर बात करें दोस्तों इस बाइक के डायमेंशंस की या फिर करें इलेक्ट्रिकल्स की, तो सामने दोस्तों आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलता है, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर्स मिलते हैं, क्योंकि होंडा क्वालिटी और फीचर्स के मामले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है। यहाँ पर दोस्तों इसमें आपको 800 mm की सीट हाइट मिलती है, 167 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 12 लीटर का इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है और 142 केजी का इसमें आपको क्रैब वेट देखने को मिलता है। यहाँ पर बात करें इस बाइक के चेसी या फिर सस्पेंशन की तो इसमें आपको डायमंड फ्रेम चेसी मिलती है, सामने आपको अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिलता है और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन अवेलेबल होता है। दोस्तों इसमें आपको 184 सीसी का single cylinder air cooled engine मिलता है। हालांकि मुझे लगता है कि होंडा को इसमें ऑयल कूल्ड इंजन देना चाहिए, क्योंकि अगर आप इतने पैसे दे रहे हो तो इसमें आपको ऑयल कूल आराम से मिल जाता है, लेकिन ठीक है एयर कूल्ड अब इसमें आपको मिलता है तो क्या ही कर सकते हैं। अगर बात करें पावर की तो इसमें आपको 17.8 बी की पावर और 16 न्यूटन मीटर का टॉर्क अवेलेबल होता है और उसमें आपको जो नंबर ऑफ गियर्स है वो आपको फाइव अवेलेबल हो जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों बात करें इस बाइक के टायर की तो सामने आपको 110 सेक्शन 70 का टायर मिलता है और पीछे आपको 140 सेक्शन 70 का टायर अवेलेबल हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों बात करें इस बाइक के माइलेज की तो इस बाइक से आप अराउंड 36 से लेकर 40 के एमपीएल तक का माइलेज गेन कर सकते हो। और बात करें इसकी ब्रेकिंग की तो इसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस अवेलेबल हो जाता है। तो ये तो थी होंडा हॉर्नेट 2.0। नंबर टू पर आती है हीरो एक्सट्रीम 160R। दोस्तों इस बार हीरो ने भी अपने बाइक्स में बहुत ही अच्छा इंप्रूवमेंट किया है या फिर कह सकते हैं कि बहुत ही अच्छे तरीके से इनने अपनी बाइक्स पर काम किया है। यहाँ पर बात करें एक्सट्रीम 160R की तो इस बाइक में आपको परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है, फीचर्स भी अच्छे मिल जाते हैं वो भी कम प्राइस में, और माइलेज भी इस बाइक से आपको आराम से अच्छा खासा गेन हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों बात करें इस बाइक के प्राइसिंग की तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है वन लाख टेन थाउजेंड और ऑन रोड आपको तकरीबन वन लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड की अवेलेबल हो जाती है। तो मेरे हिसाब से अगर आपका बजट कम है तो आपको हीरो की एक्सट्रीम 160R की तरफ जाना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों बात करें लुक्स की तो इस बाइक का लुक्स भी बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके जो टैंक फ्लैप्स हैं वो इस बाइक को एकदम स्पोर्टी और मस्कुलर लुक देती है। सामने आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलता है, पीछे आपको एलईडी टेललाइट मिलती है और इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर्स अवेलेबल हो जाते हैं। तो आप ये भी देख सकते हो कि यहाँ पर आपको कम प्राइस में एलईडी इंडिकेटर अवेलेबल हो जाते हैं जो आपको आर वन फाइव वी थ्री या एम टी फिफ्टीन जैसी बाइक में भी देखने को नहीं मिलते हैं। यहाँ पर दोस्तों बात करें इस बाइक के डायमेंशंस की तो इसमें आपको 790 mm की सीट हाइट मिलती है, 167 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 138 केजीज का क्रैब वेट है और 12 लीटर की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। चैसी की बात करें तो उसमें आपको ट्यूबुलर डायमंड फ्रेम चैसी देखने को मिलती है। सामने आपको telescopic with anti friction bush suspension मिलता है और जो कि सेवन स्टेप एडजस्टेबल है और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन अवेलेबल हो जाता है, उसको भी आप अपने तरीके से एडजस्ट कर सकते हो। अगर ब्रेकिंग की बात करें तो उसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस अवेलेबल होता है और उसमें आपको सामने हंड्रेड सेक्शन एटी का टायर और पीछे आपको वन थर्टी सेक्शन सेवेंटी का टायर देखने को मिल जाता है। माइलेज की बात करें तो इस बाइक से आप अराउंड 40 टू 45 के एम पी एल तक का माइलेज गेन कर सकते हो और कई सारे लोग 45 अबव भी माइलेज इस बाइक से गेन कर रहे हैं। तो ये तो थी हीरो की एक्सट्रीम 160R। बाकी अगर आपका प्राइस इतने तक है तो मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड करूंगा कि आप हीरो की एक्सट्रीम 160R की तरफ जाइए। नंबर वन पर आती है यामाहा F Z S version three और एफ जी वर्जन थ्री। दोस्तों ये दोनों बाइक्स भी अपने सेगमेंट के हिसाब से बहुत ही बढ़िया सेल्स कर रही हैं और यहाँ अगर देखा जाए तो यामाहा ही सिर्फ एक ऐसा ब्रांड है जो आपको काफ़ी अच्छा रिफाइन और रिलायबल इंजन ऑफर करता है। यहाँ पर दोस्तों बात करें इन दोनों बाइक्स की प्राइसिंग की तो जो एफ जी एस वर्जन थ्री का एक्स शोरूम प्राइस है वो है वन लाख फोर थाउजेंड और ऑन रोड ये आपको तकरीबन वन लाख नाइनटीन थाउजेंड की पड़ जाती है। वहीं एफ जी वर्जन थ्री का एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख टू थाउजेंड और ये आपको on road one lakh eighteen thousand की अवेलेबल हो जाती है। यहाँ पर बात करें दोनों बाइक्स के डायमेंशंस की तो इसमें आपको 790 mm की सीट हाइट मिलती है और 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 135 केजीज का क्रैब वेट है और 13 लीटर की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। हालांकि अगर देखा जाए यहाँ पर पावर टू वेट रेशो तो दोनों बाइक्स का ना ज़्यादा है ना कम है, आपको average power to weight ratio इन दोनों बाइक्स में अवेलेबल हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों बात करें इस बाइक के सस्पेंशन की तो सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलता है और पीछे आपको seven step adjustable monoshock suspension मिल जाते हैं। चैसी की बात करें उसमें आपको डायमंड फ्रेम चैसी मिलती है और अगर ब्रेकिंग की बात करें तो उसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस अवेलेबल हो जाता है विथ डुअल डिस्क। दोस्तों बात करें टायर्स की तो उसमें आपको हंड्रेड सेक्शन एटी का टायर मिलता है और पीछे आपको वन फोर्टी सेक्शन सिक्सटी का टायर अवेलेबल होता है। तो दोस्तों यही थी कुछ बाइक्स जो मैंने आपके लिए सिलेक्ट की थी। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ।